नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। अर्थव्यवस्था के संदर्भ में अगला टॉपिक देखते हैं। मौद्रिक नीति की बात हमने की, अब मौद्रिक नीति को आगे समझते हैं। मौद्रिक नीति के उपकरण देखते हैं कि किन किन माध्यम से जो है मौद्रिक नीति यानी कि मुद्रा की मात्रा को नियंत्रित किया जाता है। तो देखते हैं मौद्रिक नीति के उपकरण की बात करते हैं। तो मौद्रिक नीति के उपकरण में जो हम दो प्रकार के उपकरण काम में लेते हैं। सबसे पहले मात्रात्मक, एक है गुणात्मक या फिर चयनात्मक जिसे कहा जाता है। मात्रात्मक में आता है, मात्रात्मक में कौन कौन से आते हैं? रेपो दर, रिवर्स रेपो दर, नगद आरक्षित अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात, बैंक दर, सीमांत स्थायी सुविधा, खुले बाजार की क्रियाएं। गुणात्मक या चयनात्मक प्रक्रिया में या फिर उपाय में आता है साख की राशनिंग या नैतिक लिख रखा हो, नैतिक प्रभाव या प्रत्यक्ष कार्रवाई, ये आता है गुणात्मक में। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं, सबसे पहले मात्रात्मक की बातें करेंगे और देखते हैं रेपो दर क्या है। कई बार आपको कंफ्यूजन रहता है कि रेपो रेट क्या है, रेपो दर क्या है, इसको देखते हैं। जैसा कि आपको इस डायग्राम, इस रेखा चित्र के माध्यम से कुछ चीज़ें समझ में आ रही होगी, देखते हैं। रेपो दर में क्या होता है दोस्तों, रेपो दर में ये होता है कि जो है आरबीआई है ना, आरबीआई बैंक जो है ये अल्पकाल के लिए यानी कुछ शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ समय के लिए, ठीक है, ये क्या करता है, आरबीआई बैंकों को क्या देता है पैसे, इसके अंडर में जो बैंक होते हैं उन बैंकों को क्या करता है, पैसे उधार देता है एक तरीके से। ठीक है, क्या देता है राशि, एक, एक राशि जो है अपने संबंधित बैंक है उनको क्या देता है, ये उधार देता है। ठीक है, और ये बैंक क्या करते हैं फिर आगे कस्टमर्स को लोन वगैरह देते हैं। ठीक है, अब देखते समझते हैं। रेपो दर वो दर होती है जिस दर पर आरबीआई अपने संबंधित बैंकों को अल्पकाल के लिए राशि उधार देता है। यानी कि अब आरबीआई जो है अपने संबंधित बैंकों को जब राशि उधार देता है तो कहता है कि मैं एक निश्चित इस, इस दर पर क्या है इतना मैं ब्याज तो लूँगा, इस दर के साथ लूँगा। ठीक है, वो दर क्या कहलाती है, आरबीआई जो उन बैंकों से लेती है वो क्या कहलाती है, रेपो रेट। क्या कहलाती है, रेपो रेट। देखें अब समझे रेपो रेट को, आगे देखते हैं। रेपो रेट में वृद्धि करने पर बैंकों की तरलताओं में कमी आती है। देखें जब, क्योंकि आरबीआई दे रहा है बैंकों को। अब बैंकों को दे रहा है दूसरे बैंकों को, तो उनसे क्या है कि पैसे ले रहा है, यानी ब्याज ले रहा है एक तरीके से। और जो ब्याज ले रहा है, अगर वो ब्याज बढ़ा दे, अगर ब्याज ज़्यादा बढ़ा दे तो ये बैंक वाले क्या आरबीआई से पैसे कम लेंगे, और जब ये कम लेंगे तो इन बैंकों के पास क्या है, तरलता यानी कि नगद में जो है पैसे कम रहेंगे। सीधी सी बात है। अब जब इनके बैंकों के पास पैसे नहीं रहेंगे या इनके पास तरलता कम हो जाएगी, ठीक है, तरलता होता है नगद के, के रूप में अपने पास रखना, ठीक है, तरलता। अब इन जब ये आरबीआई से लेंगे ही नहीं, कम लेंगे, तो इनके पास क्या होगी, तरलता कम हो जाएगी। अब तरलता कम हो जाएगी तो ये ब्याज दे नहीं पाएंगे लोगों को, यानी कि ब्याज नहीं, सॉरी, ऋण नहीं दे पाएंगे, लोन नहीं दे पाएंगे। जब नए लोन नहीं दे पाएंगे तो मार्केट में पैसा नहीं आएगा, तो क्या हो जाएगा, मुद्रा का संकुचन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मुद्रा का संकुचन हो जाएगा। आरबीआई ने अगर रेपो रेट बढ़ा दी तो क्या हो जाएगा, बैंकों के पास पैसे यानी तरलता कम रहेगी। जब बैंकों के पास तरलता कम रहेगी तो वो लोन नहीं दे पाएंगे। जब लोन नहीं दे पाएंगे तो मार्केट में पैसा नहीं आएगा, और जब मार्केट में पैसा नहीं आएगा तो मुद्रा का क्या हो जाएगा, संकुचन हो जाएगा। अब देखते हैं वहीं दूसरी स्थिति इसकी देखते हैं। यदि रेपो रेट यानी कि रेपो रेट में जो अगर कमी कर देता है आरबीआई, क्या करता है, अपनी रेपो रेट में जो कमी कर देता है तो जो बैंकों की तरलता है क्या बढ़ जाएगी, वो तरलताएँ बढ़ जाएगी, उनके पास क्या है, पैसे ज़्यादा आ जाएंगे। अब उनको पता चल लग जाएगा कि आरबीआई तो कम ब्याज ले रहा है, यानी कि बैंक रेट कम है या इसकी जो है रेपो रेट कम है, तो क्या संबंधित बैंक के क्या उनसे क्या करेंगे, ज़्यादा पैसे लेंगे, उधार ज़्यादा ले लेंगे, उधार ज़्यादा ले लेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, लोगों को, कस्टमर्स को क्या लोन दे पाएंगे। जब ज़्यादा लोन दे पाएंगे तो मार्केट में पैसा ज़्यादा हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा, मुद्रा का प्रसार हो जाएगा, ठीक है। और जब ज़्यादा ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो क्या हो जाएगी, सस्ती हो जाएगी चीज़ें, है ना, लोन सस्ते हो जाएंगे तो लोग ज़्यादा लेंगे तो मार्केट में पैसा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। ये देख लीजिए किस तरीके से एक डायग्राम हमने बनाया। देखिएगा, अगर रेपो रेट बढ़ जाती है, ठीक है, रेपो रेट बढ़ जाती है तो क्या हो जाती है, तरलता तरलता कम हो जाती है। जब तरलता बढ़ जाती है तो लोन क्या हो जाएंगे, तरलता कम हो जाएगी, यानी कि रेपो रेट बढ़ी, तरलता कम होगी बैंकों की, और तरलता कम होने के होने पर लोन जो है कम दे पाएंगे, लोन में लोन है जो क्या हो जाएंगे, महंगे हो जाएंगे। इससे क्या होगा, मुद्रा का संकुचन होगा, ठीक है। वहीं दूसरी स्थिति अगर देखो रेपो रेट को कम कर दिया जाए, रेपो रेट को कम करेंगे तो तरलता बैंकों की क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी, और लोन है जो सस्ते हो जाएंगे, और क्या हो जाएगा फिर मुद्रा का प्रसार हो जाएगी। ये स्थिति है, ठीक है। अब देखें इसके संदर्भ में कुछ बातें और हैं जो महत्वपूर्ण देख लेते हैं। रेपो दर तथा बैंकों के तरलताओं के मध्य विपरीत संबंध होता है।
बैंकों की तरलताओं के मध्य, यानी रेपो रेट बढ़ेगी तो तरलता क्या होगी, कम होगी। अगर अगर रेपो रेट कम होगी तो तरलता में क्या होगी, वृद्धि होगी, तो विपरीत संबंध होता है। रेपो दर का मुख्य उद्देश्य बैंकों की तरलताओं में क्या करना, वृद्धि करना। रेपो दर का हमें इसका उद्देश्य यही रहता है कि जो बैंक है उनको लोन दिया जाए, यानी कि जो उनको पैसे उधार दिए जाएंगे तो वो क्या ज़्यादा से ज़्यादा लोन दे देंगे, ठीक है। और बैंकों के पास जो है नकद में पैसा पड़ा रहेगा, उनके पास तरलता रहेगी है, ठीक है। तरलताओं में वृद्धि करना, बैंकों की तरलताओं में, ठीक है। ये रेपो दर का मुख्य उद्देश्य पूछा जा सकता है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपके लिए देख लेते हैं कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा प्रसार की स्थिति उत्पन्न हो गई। अर्थव्यवस्था में क्या हो गया, अर्थव्यवस्था में जो है मुद्रा प्रसार यानी कि मुद्रा का प्रसार ज़्यादा हो गया, तो अब आरबीआई आरबीआई जो क्या करेगा, अपनी रेपो रेट में क्या करेगा, कमी करेगा या वृद्धि करेगा, आपको ये बताना है। तो क्या करेगा, वृद्धि करेगा, क्योंकि प्रसार की स्थिति आ चुकी है। वहीं अगर बात करें, वही है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा प्रसार के लिए आरबीआई अपनी रेपो दर में क्या करेगा, मुद्रा प्रसार करना चाहता है, तो क्या करेगा आरबीआई, वृद्धि करे, वृद्धि करेगा या कमी करेगा, अपनी रेपो रेट में क्या करेगा, कमी करेगा, ताकि बैंकों की तरलताओं में वृद्धि हो सके। तो ये बात थी रेपो रेट के संदर्भ में। वीडियो कैसा लगा ये जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। इस वीडियो को अपना प्यार दीजिएगा, आगे बढ़ाएं, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।